Hi everyone, welcome back to Parcham. I am Richa. किसी भी एग्जाम की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं और एग्जाम देने जा रहे हैं तो कितने टाइम के करंट अफेयर रेडी होने चाहिए, ये कॉमन क्वेश्चन है जो हर बच्चे के दिमाग में होता है, वो पूछते रहते हैं। सो वेल मिनिमम 6 मंथ्स की प्रिपरेशन आपको फॉर एनी एग्जामिनेशन रखनी ही रखनी है। वो आप SSC दो, Banking दो, वन डे एग्जामिनेशन दो, यूपीएससी दो, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि सिर्फ 6 मंथ की रखनी है, 6 मंथ की तो रखनी ही रखनी है। काफ़ी एग्जामिनेशन हैं जो एक साल तक की तैयारी मांगते हैं, कुछ 1.5 साल तक की तैयारी भी मांग लेते हैं करंट अफेयर की। फॉर एग्जाम्पल SSC की अगर आप बात करोगे मिनिमम 1 ईयर प्रिपरेशन चाहिए रहती है। यूपीएससी की बात करोगे तो 1 ईयर तो चाहिए ही चाहिए, काफ़ी ऐसे मुद्दे होते हैं जो 1.5 साल पहले के भी पूछ लिए जाते हैं। ऐसे इवेंट्स जो कि 3 साल में एक बार हो रहे हैं, 4 साल में एक बार हो रहे हैं, 2 साल में एक बार हो रहे हैं, तो वो लास्ट जब भी हुए होंगे, वो 2 साल पहले अगर लास्ट हुए हैं तो वो इवेंट भी आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। ओके, फॉर एग्जाम्पल अगर आप ओलंपिक्स की बात करते हो तो वो लास्ट जब भी हुआ है, इस बार आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। 10 साल पहले, 12 साल पहले हुआ सेंसस भी लास्ट, लास्ट 2011 में हुआ था, लेकिन अगर 2023 में 24 में आप एग्जाम दोगे और नया सेंसस नहीं आया तो वो लास्ट सेंसस आज भी इंपॉर्टेंस रखता है। ओके, तो करंट की तैयारी ऐसे तो अलग-अलग एग्जामिनेशन के लिए बहुत ब्रॉड हो सकती है, लेकिन मिनिमम अगर हम बात करें 6 मंथ करंट अफेयर आपके बिल्कुल पकड़ में होने चाहिए। You should be having mastery over it अगर आपको सीए सेक्शन में अच्छा स्कोर करना है। ठीक है, तो आज के सेशन में मैं आपकी इसी तैयारी को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए मदद करने वाली हूँ, because we will be talking about last 6 month. That is, अभी हम अक्टूबर में हैं, अक्टूबर अभी फिनिश नहीं हुआ है, तो लास्ट मंथ सितंबर, सितंबर से आप बैकवर्ड जाइए 6 मंथ, April से सितंबर 2023 के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के पॉइंट्स हैं वहां से टॉप टॉप बोलिए, बेस्ट बोलिए, इंपॉर्टेंट बोलिए, 100 MCQs I have picked और उनका डिस्कशन आज के सेशन में हम करेंगे। क्वेश्चंस तो देखेंगे ही ताकि आपको आइडिया लगे, अच्छा हमने, आप इतने टाइम तक थ्योरी न्यूज़ पढ़ते आ रहे हो प्लेटफॉर्म पे, डेली, वीकली, मंथली एटसेट्रा, अब आपको आइडिया लगेगा किस तरह से क्वेश्चंस बनते हैं और उनसे रिलेटेड जहाँ कहीं भी मुझे नीड होगी आपको एक्स्ट्रा पॉइंट बताने की उस न्यूज़ की, तो मैं बताते चलूंगी। बहुत ज़्यादा थियोरेटिकल नहीं करेंगे, क्वेश्चन पे ही रहेंगे, बट जहाँ कहीं अगर इन्फॉर्मेशन सेक से, अंडरस्टैंडिंग सेक से कुछ पॉइंट बताना होगा, I will be supplementing you that. Alright, so I hope clear हो गया होगा। आज का सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, एमसीक्यू बेस्ड रहने वाला है। अभी तक करंट अफेयर में हमने ये सीरीज चालू नहीं की है, अब हम कोशिश करेंगे एवरी 6 मंथ्स और मे बी एवरी क्वार्टरली हम आपके लिए लास्ट 6 मंथ्स का एमसीक्यू का एक कंपाइलेशन ला सकें। ठीक है, आज का जो सेशन है उसका जो PDF है आपको parcham classes डॉट इन पे अवेलेबल हो जाएगा। ये जो आई बटन दिख रहा है इस पर क्लिक कीजिए तो you will reach the concern folder. लेकिन जिन बच्चों के पास में सीए सब्सक्रिप्शन है तो ऑलरेडी आज का PDF इसमें ऐड हो जाएगा। यस, एक एडिट बेनिफिट हो गया आपको। अभी तक तो आप सारे सीए PDF लेते ही थे, लेकिन अब क्योंकि एक नई सीरीज शुरू हो रही है आपको बेनिफिट मिल जाएगा। जिनके पास में PDF बैंक है, ये दोनों अगर जिन बच्चों को नहीं पता मैं बता दूं, ये parcham ऐप पे अवेलेबल होते हैं। अगर आप PDF से पढ़ते हो ना तो बेटर है, सीए पढ़ते हो PDF से तो सीए सब्सक्रिप्शन ले लो, PDF बैंक पढ़, सारे बाकी सब्जेक्ट्स भी पढ़ते हो तो PDF बैंक ले लो।
तो इन दोनों में आपके ऐड हो जाएगा, राइट। ओके, अभी तो देखिए आज के सेशन में हम इंपॉर्टेंट हंड्रेड MCQs का कंपाइलेशन करेंगे 6 मंथ्स में से निकाल करके, बिकॉज इससे ज़्यादा बहुत बहुत सारा होता है, कितना पढ़ोगे आप, यूट्यूब के ऊपर लिमिटेशन होती है। लेकिन अगर आपको प्रॉपरली और भी क्वेश्चंस गो थ्रू करने हैं तो उसके लिए आपके लिए हमारे पास एक रिसोर्स है available, you can make use of it, that is Sawal quarterly e book. Okay, और इसका एनुअल सब्सक्रिप्शन आपको कहाँ मिल जाएगा? parcham ऐप के ऊपर मिल जाएगा। ये हर क्वार्टर में 300 से ज़्यादा MCQs आपके लिए कवर किए जाते हैं, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन लाए जाते हैं हर क्वार्टर में, यानी हर 3 महीने में एक बार ये ई बुक या PDF आ जाती है और उसके साथ साथ एक्सप्लेनेशन भी आपको मिलता है। तो 6 महीने के 600 से भी ज़्यादा क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस कर पाओगे। इनफैक्ट ये जनवरी से है, यानी 3 क्वार्टर इसमें शामिल हो चुके हैं, यानी 900 से भी ज़्यादा क्वेश्चंस इसके अंदर हैं, 12 महीने के 1200 से भी ज़्यादा क्वेश्चन। तो ये आपको parcham ऐप पे एनुअल सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। इंडिविजुअल के लिए आप parcham classes डॉट इन पे जा सकते हैं। ठीक है जी, चलिए बाकी जो भी इंपॉर्टेंट इन्फो होगी मैं बीच बीच में देती रहूँगी, बहुत ज़्यादा एक साथ नहीं, पढ़ाई पे आ जाते हैं अभी, राइट। ओके, मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व करवाना शुरू करूं उससे पहले आपके लिए एक असाइनमेंट क्वेश्चन है, ट्राई एंड आंसर दिस। ठीक है जी, दो क्वेश्चन मैं आपको दूंगी, एक बिगिनिंग में दूंगी, एक एंड में दूंगी, बाकी सारा डिस्कशन मैंने ही करवाना है, लेकिन ये आंसर्स आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे। पहला क्वेश्चन आपके लिए है, अकॉर्डिंग टू यूनियन गवर्नमेंट, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब से, how much percentage of villages across the country, मैं समझाऊंगी हिंदी में, have achieved open defecation free plus status under Swachh Bharat Mission Gramin phase 2। सवाल देख करके कई बार बच्चे घबरा जाते हैं कि बहुत डिफिकल्ट होगा। बिल्कुल बच्चों वाला क्वेश्चन है, सिर्फ क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है कि स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण फेज 2 की अभी कुछ डेटा सामने आया था हाल ही में, और उसमें बताया गया कि भाई कितने विलेजेस हैं, कितने गांव हैं पूरे भारत में जो कि ओपन डेफिकेशन फ्री प्लस के स्टेटस पे पहुंच चुके हैं। क्या होता है O D F plus? Open defecation free यानी हर घर में टॉयलेट है, कोई खुले में शौच नहीं कर रहा, राइट। और प्लस का मतलब होता है कि जो आपका वेस्ट प्रोड्यूस होता है ना, उसका भी प्रॉपर मैनेजमेंट हो रहा है। तो इस कैटेगरी में कितने परसेंटेज विलेजेस इंडिया के ऑलरेडी आ चुके हैं, इस चार ऑप्शन में से आपको वो ऑप्शन राइट डाउन करना है। ठीक है, ये मैं नहीं बताऊंगी, बाकी मैं बताऊंगी। चलिए, so with this let us get started with our very first question. आ जाइए। तो पहला क्वेश्चन आपके लिए है, which state in India has become the first to adopt a water budget for proper management of the resource? Question समझाती चलूंगी, चारों ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, राइट। आप भी अपनी तरफ से प्रैक्टिस, अगर आपको आंसर आता है तो दिमाग में बना लीजिए, नहीं तो मैंने आपको बताना ही है। सो इंडिया में फर्स्ट स्टेट कौन सा हो गया है जिसने वाटर बजट को अडॉप्ट किया है ताकि वाटर का बेटर मैनेजमेंट हो सके? वाटर बजट लाने वाला पहला राज्य कौन सा है, पहला स्टेट कौन सा है? Water budget Kerala. Kerala. So करेला खाएंगे कड़वा लगेगा, वाटर पीना ही पड़ेगा। शॉर्ट बनाया था मैंने, उसमें टेक्निक दी थी, ठीक है। चलिए next, in how many categories has Rashtriya Vigyan Puraskar been announce? Rashtriya Vigyan Puraskar का अनाउंसमेंट किया गया था, ठीक है। जैसे हम पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण देते हैं, इसी तरह से ये जो राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार है ये भी तीन चरणों में दिए जाएंगे, लेकिन इनमें टोटल कितनी categories, science, technology etcetera etcetera, कितनी कैटेगरीज में अवार्ड दिए जाएंगे आपसे पूछा जा रहा है। राइट आंसर इज सिक्स। सिक्स कैटेगरीज के अंदर, अलग अलग कैटेगरीज के अंदर ये अवार्ड्स दिए जाएंगे। अच्छा, अब इनसे जुड़ी हुई एक इंपॉर्टेंट बात है जो मैंने यहाँ लिख दी है। ये जो अवार्ड्स हैं ये अनाउंस किस दिन होंगे हर साल और दिए किस दिन, प्रेजेंट किस दिन किए जाएंगे, नए स्टार्ट हुए हैं, ठीक है। तो ये अनाउंस किए जाएंगे नेशनल टेक्नोलॉजी डे के ऊपर। मई इलेवन है नेशनल टेक्नोलॉजी डे, उस दिन हर साल इनको अनाउंस किया जाएगा। और दिया कब जाएगा? जब हमारा चंद्रयान थ्री मून पे पहुंचा था, that is twenty third of August, उस दिन को नेशनल स्पेस डे की तरह ऑब्जर्व करना शुरू कर लिया है इंडिया ने, अनाउंसमेंट हो चुका है, ठीक है। तो अनाउंस होंगे इलेवन मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे के ऊपर और दिए जाएंगे नेशनल स्पेस डे यानी अगस्त ट्वेंटी थ्री को। और ये कब से दिए जाएंगे? अगले साल से, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर से। अगले सवाल को देखते हैं। Who among the following has won Ramon Magsaysay Award 2023? हाल ही में रेमन मैग्सेसे अवार्ड अनाउंस किए गए और उनमें एक नाम इंडियन ओरिजिन के व्यक्ति का भी है और वो इंडियन कौन है आपसे पूछा जा रहा है। तो इन चारों का देख लीजिए और मुझे बताइए, रेमन मैग्सेसे अवार्ड 2023 इन चारों में से किस इंडियन ओरिजिन के व्यक्ति को दिया गया है? Answer is Ravi Kannan. Ravi Kannan. मैं चारों ऑप्शन जान करके पढ़ नहीं रही हूँ, चारों ऑप्शंस आपके दिमाग में सुनोगे अगर आप तो राइट आंसर रिटेन करने की टेंडेंसी कम हो जाएगी, यानी दिमाग में रखने की टेंडेंसी कम हो जाएगी, इसलिए आपके स्क्रीन पे दिख रहे हैं, लेकिन मैं बोलूंगी सिर्फ राइट आंसर, सो that कभी एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो राइट आंसर आपके लिसनिंग से भी रिकॉल में मदद करेगा, ठीक है। चलो, film 2018 everyone is a hero, main नाम क्या है फिल्म का? 2018, और उसका सबटाइटल जो होता है ना एक तरह से वो है everyone is a hero, selected as India's official entry for Oscars 2024। India से कौन सी मूवी गई है ऑस्कर 2024 में? 2018 एवरीवन इज अ हीरो। आपसे पूछा जा रहा है कौन सी भाषा में ओरिजिनली ये बनी हुई है पिक्चर? ये हिंदी में बनी हुई नहीं है, कौन सी भाषा में बनी हुई है बताइए? तो हिंदी में तो नहीं बनी, मैंने बता दिया, मलयालम में बनी हुई। It is made in which language? Malayalam के अंदर बनी हुई है। Which of the following ministry has recently launched Vivad Se Vishwas scheme? कौन सा मंत्रालय है जिसने हाल ही में विवाद से विश्वास स्कीम को लॉन्च किया है? तो ये स्कीम क्या होती है, जो MSMEs, micro small medium enterprises है ना, तो वो जो अपने कोविड के टाइम में, पेंडेमिक के टाइम में जो भी उन्होंने लोन्स लिए होंगे या जो भी उन्होंने प्रोमिसेस किए होंगे वो पूरा नहीं करके दे पाई, तो उनके चलते उनको ग्रांट्स और थोड़ी सब्सिडीज और टाइम राहत दी गई है अकॉर्डिंग टू एज पर विवाद से विश्वास स्कीम। सो एमएसएमई को फिनेंशियल एक तरह से बेनिफिट देने के लिए स्कीम को लाया गया था? बताइए। हिंट मिल गया, ministry of finance, ministry of finance लेकर के आइए। बहुत कंफ्यूजिंग हो सकता है ये मिनिस्ट्रीज, सो ध्यान दीजिएगा। विवाद से विश्वास scheme, ministry of finance. Which Indian origin author's novel Western Lane, एक इंडियन ओरिजिन की ऑथर हैं और उनकी नॉवल का नाम है Western Lane, has been shortlisted for Booker Prize 2023। Booker Prize 2023 के लिए उनको उनकी किताबी जो वेस्टर्न लेन है उसको शॉर्टलिस्ट किया गया। आपसे उस ऑथर का नाम पूछा जा रहा है। ये वेस्टर्न लेन बुक किसने लिखी है और इस बुक को शॉर्टलिस्ट किया गया है for Booker Prize 2023? International Booker Prize नहीं, Booker Prize 2023। The right answer is Chetna Maru. Chetna Maru. Okay, western lane पे चलोगे तो मारूंगी, ईस्टर्न लेन पे चलो तो। इस तरह से याद करवाया था जब हम मंथली सीए पढ़ रहे थे। मालिनी राजुरकर, किसके बारे में बात कर रहे हैं हम? Malini Rajurkar, who has passed away recently, was well known for which style of music? इस तरह के सवाल काफी देखने को मिलते हैं, पर्टिकुलरली SSC के अंदर आर्ट एंड कल्चर से भर भर के सवाल आते हैं, स्पेशली पर्सनालिटीज से। सो, एक पर्सनालिटी जिनका हाल ही में निधन हुआ, नाम है मालिनी राजुरकर जी, वो कौन से स्टाइल ऑफ म्यूजिक से जुड़ी हुई है ये आपसे पूछा जा रहा है, या जुड़ी हुई थी आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। The right answer is Hindustani classical vocal. Hindustani classical vocal, वो भी टप्पा और तराना जो स्टाइल्स होती हैं म्यूजिक की, उसमें ये महारत हासिल की हुई थी और ग्वालियर घराने को बिलोंग करती थी। कौन से घराने को? ग्वालियर घराने को ये बिलोंग करती थी। घरानास भी इंपॉर्टेंट है। घराने की I know आप लोग बहुत टाइम से डिमांड कर रहे हो कि मैम घराने के ऊपर ले आइए एक वीडियो, जल्दी लेकर के आने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। The Anil Agarwal international cricket stadium, कौन से स्टेडियम की बात हो रही है? Anil Agarwal international cricket stadium is being developed at which place in India? कौन सा शहर है इंडिया का जहां इस स्टेडियम की पे काम चल रहा है और उसको डेवलप किया जाना है? And the right answer is, right answer is J. आज जाने की जिद ना करो, Anil Agarwal stadium J, Jaipur, Jaipur. I know कुछ बच्चे, अच्छा पहले ये बता दूं, अभी आ गया तो बोल ही देती हूँ। कुछ बच्चे ट्रिक्स बहुत प्रेफर करते हैं, कुछ बच्चे ट्रिक्स को बिल्कुल लोथ करते हैं, they hate the tricks, but still मैं एक बैलेंस्ड अप्रोच के साथ आपको देती जाती हूँ, कई जगह नहीं देती हूँ, जहाँ मुझे लगता है ईजी रहेगा याद करना मैं दे देती हूँ। चलिए अब आज के सेशन में आप देख रहे होंगे हम एमसीक्यू का ही डिस्कशन कर रहे हैं। बहुत से बच्चे नए होंगे जो parcham से नहीं जुड़े हुए होंगे पर ये वीडियो देख रहे हैं, तो उनकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, parcham करंट अफेयर को बहुत कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से डील करता है। आपके पास चार मेंटोर्स हैं current affairs के लिए। डेली सीए लेकर के आती हैं Pooja ma'am, every day seven A M इनका सेशन रिलीज होता है। वीकली सीए और बर्निंग इशू, बर्निंग इशू क्या होता है? कोई भी मुद्दा जो न्यूज़ में चल रहा है और उसमें डेप्थ में डिस्कशन नीडेड है, तो वो लेकर के आती हैं जानवी मैम। बर्निंग इशू इनके हफ्ते में दो बार आते हैं और वीकली आता है एवरी मंडे सेवन ए एम। फिर Banking सीए, Banking के बच्चे खास तौर पर आ, पीछे ना रहे करंट अफेयर में, बिकॉज उनको कुछ अलग तरह के करंट अफेयर्स भी पढ़ने होते हैं। मर्जर भी हुआ है तो डेप्थ में जाना होगा, Banking भी है तो डेप्थ में जाना होगा, फाइनेंस की न्यूज़ डेप्थ में जानी होगी। वो डील करती हैं पायल मैम, इनके वीडियो आते हैं एवरी मंडे 4 PM, okay. और ये मैं ही हूँ और मैं मंथली सी आपका लेती हूँ, मंथली एंड सिक्स मंथली कंपाइलेशन मैं डील करती हूँ, ठीक है। तो जब भी नया मंथ स्टार्ट होता है हम पुराने महीने के करंट अफेयर को फाइव टू सिक्स सेगमेंट्स में डील करते हैं। तो जिन बच्चों को नहीं पता आप प्लेलिस्ट पे जाइए, चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट का एक सेक्शन होता है, आपको सारी प्लेलिस्ट वहाँ पे प्रॉपरली ऑर्गेनाइज मिल जाएंगी। और यहाँ पे आपको आ, किसी न किसी प्लेलिस्ट का लिंक दिख रहा होगा, यहाँ जाइए and you can access all the videos, ठीक है। तो प्रॉपरली तैयारी करनी है, थ्योरी पढ़िए, प्रैक्टिस करनी है, तो फिर ये वाले कंपाइलेशन आपके बहुत काम के हैं। कोई भी डाउट कंसर्न क्वेरी होती है आपको parcham ऐप पे कुछ चीज़ समझ नहीं आ रही, वेबसाइट से कोई PDF लिया आप ढूंढ नहीं पा रहे हो कहाँ गया, कई बार बच्चों को मिलता ही नहीं है जबकि सामने होता है, तो कोई भी कंसर्न है या आप कुछ बाय करना चाह रहे हो पर आपको समझ नहीं आ रहा ये लेना चाहिए ये लेना चाहिए, तो parcham के प्रोडक्ट सर्विसेज से रिलेटेड कोई भी डाउट कंसर्न क्वेरी है तो एक हेल्पलाइन नंबर है nine nine two nine five zero seven four zero seven, इस पर आप ऑफिस आवर्स में कॉल कर सकते हैं ten A M to six P M के बीच में। संडे को मत कीजिएगा, उस दिन अवेलेबल नहीं होंगे। तो ये आपकी सारी कंसर्न्स क्वेरी एड्रेस कर देंगे। आप ऐप चैट में लिख सकते हो, बहुत प्रॉम्प्टली आपको आंसर मिलेगा सेम टाइम के बीच में। आप मेल कर सकते हो parcham classes zero six at Gmail dot com, आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। तो ये सारे एरियाज हैं, नहीं तो parcham अंडरस्कोर classes ये इंस्टा आईडी है, यहाँ से भी आप संपर्क कर सकते हो, राइट। और एक और फैसिलिटी parcham ने आपके लिए ला रखी है, that is exam guidance cell. ये तो parcham रिलेटेड हेल्पलाइन है, हमसे रिलेटेड अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सेंट्रल लेवल एग्जामिनेशन है, आपको समझ नहीं आ रहा क्या पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, कौन सी बुक्स लें, या फिर मैंने ट्वेल्थ किया है, ग्रेजुएशन किया है, साइंस से किया है, मैं कौन से एग्जाम दूँ, कॉमर्स से किया है, मैं कौन से एग्जाम दे सकता हूँ, एट्सेट्रा। तो ये सारी एग्जाम गाइडेंस के लिए एक और दूसरा नंबर है जिस पे आप व्हाट्सएप कॉल कर सकते हो, लेकिन यहाँ कॉल करने का टाइम बहुत लिमिटेड है, two to four P M only, क्योंकि यहाँ पे जो मेंटोर हैं वो दो घंटे ही कॉल के लिए अवेलेबल है। बाकी तो आप इनसे संपर्क कर ही सकते हो, मेल भी कर सकते हो parcham exam guide at Gmail dot com, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है, अब हम बढ़ते हैं आगे। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Nagri Dubraj is the rice of which state? Nagri Dubraj एक राइस है जिसे हाल ही में जीआई टैग मिला है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिला है, कौन से राज्य से मिला है आपसे पूछा जा रहा है। इस तरह के क्वेश्चन काफी कंफ्यूजन हो, कंफ्यूजिंग हो सकते हैं बिकॉज बहुत सारी राइस वैरायटीज हैं जिनको हाल ही में अलग अलग स्टेट से जीआई टैग मिला है। राइट आंसर क्या है? छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़, देखो छत्तीसगढ़ है ना, गढ़ की जगह हम नगर भी कर सकते हैं, तो नागरी दुबराज आपको याद रह जाएगा छत्तीस नगर से, छत्तीस नागरी दुबराज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who won the inaugural Indian Grand Prix for the 2023 MotoGP season? पहली बार इंडिया के अंदर ग्रैंड प्री हुआ है MotoGP सीजन, तो किसने जीता है ये वो आपसे पूछा जा रहा है। And the right answer is, देखो जल्दी से, answer is C, Marco Bezzecchi. Marco Bezzecchi. Okay, next, Which team won the title of Durand Cup 2023? Durand Cup होता है डोमेस्टिक सॉकर यानी फुटबॉल, फुटबॉल का, ठीक है। तो डुरंड कप 2023 कौन सी टीम ने जीता है ये आपसे पूछा जा रहा है, सीधा सीधा क्वेश्चन है। Answer is Mohun Bagan, Mohun Bagan super giant. हराया किसको? ईस्ट बंगाल को इन्होंने फिनाले के अंदर हराया था। Indian Council for Medical Research यानी ICMR approves to conduct Truenat test to detect which infection. सवाल क्या पूछा जा रहा है कि जो आईसीएमआर है उसने अप्रूवल दिया है कि हाँ जी आप ट्रूनेट टेस्ट को यूज करिए किसी एक इन्फेक्शन को डिटेक्ट करने के लिए। तो ये ट्रूनेट टेस्ट कौन सी इन्फेक्शन को डिटेक्ट करने के लिए यूज में लिया जाएगा, किसके लिए अप्रूवल मिला है? The answer is Nipah virus. Nipah virus जिसका कि सदर्न इंडिया के अंदर ब्रेक देखा गया था। प्रोबा 3 मिशन, अगला क्वेश्चन किससे रिलेटेड है? Proba 3 mission which will be launched aboard ISRO's PSLV. Aboard का मतलब इसरो का जो पीएसएलवी है, जो लॉन्च व्हीकल है, उसके ऊपर रख करके यानी उसके ऊपर लगा करके सैटेलाइट ऐसी की जाती है ना, एक रॉकेट होता है उसमें सैटेलाइट लगाई जाती है। तो इसरो के पीएसएलवी पे अबोर्ड करके यानी उसमें लगा करके जो प्रोबा 3 मिशन की सैटेलाइट लॉन्च होनी है, तो ये कौन सी स्पेस एजेंसी इससे जुड़ी हुई है, यानी प्रोबा 3 मिशन कौन सी स्पेस एजेंसी का है पर्टिकुलरली, ये आपसे क्वेश्चन किया जा रहा है। सो बताइए जल्दी से। European space agency. Proba 3 mission क्या है? जो आ, एक तरह से कॉम्बिनेशन जो होता है ना सैटेलाइट्स का, कि अगर दो सैटेलाइट एक साथ हमने लॉन्च करनी है और फिर वो बाद में जाकर के दूर हों, अलग हों, तो ऐसी टेक्नोलॉजी टेक्निक इनसे रिलेटेड ये मिशन है जो कि यूरोपियन स्टेट स्पेस एजेंसी का है। अब ये देखिए थोड़ा बड़ा दिखने वाला क्वेश्चन है बिकॉज कई एग्जाम में इस पैटर्न के क्वेश्चन अब देखने को मिल रहे हैं। पहले तो सिर्फ ये होता था हायर लेवल ऑफ एग्जामिनेशन में, आजकल जनरल हो गया इस तरह का स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन। तो चलिए ध्यान से पढ़ते हैं। Consider the following statements about world talent ranking 2023। किससे रिलेटेड है? वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग 2023 से रिलेटेड इंडेसेस और रैंकिंग जो हम पढ़ते हैं। तो पहला स्टेटमेंट बोलता है India ranked 56 in this ranking, India का रैंक 56 आया। दूसरा बोलता है ये जो रैंकिंग है it is release by World Bank, okay. तीसरा सेंटेंस बोलता है Switzerland secured top position, okay. तीन स्टेटमेंट आ गए। अब आपसे पूछा जा रहा है फाइंड द करेक्ट स्टेटमेंट, कौन सी करेक्ट है, 1 2 1 एंड 2 या 1 एंड 3। तो ये जो वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग 2023 है, यस इसमें स्विट्जरलैंड टॉप पे आया है, इंडिया का 56 रैंक रहा है, लेकिन नो ये वर्ल्ड बैंक इशू नहीं करता, इसको करता है International Institute of Management Development यानी आईएमडी, यानी कि सेकंड ऑप्शन गलत है, तो हमारा आंसर हो जाएगा 1 एंड 3, ठीक है, okay. Kakhovka dam, Kakhovka dam which was seen in news recently is in which country? Kakhovka dam जो कि न्यूज में बना रहा थोड़े टाइम पहले, वो कौन से कंट्री के अंदर पड़ता है? तो अभी रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट के चलते इस डैम की news I and the answer is Ukraine. Ukraine में आता है ये डैम।
Which edition of annual Indian Sri Lanka bilateral maritime exercise SLINEX 2023, Sri Lanka Indian naval, uh, Indian maritime exercise, SLINEX का क्या होता है? Sri Lanka India and, uh, maritime exercise, इसको कहते हैं स्लिनेक्स। सो ये जो स्लिनेक्स है जो हाल ही में हुआ 2023 में, has been conducted in Colombo Sri Lanka, जो कि यहाँ हुआ, वो कौन सा एडिशन था स्लिनेक्स का? इन दो देशों के बीच में मैरीटाइम एक्सरसाइज काफी टाइम से हो रही है, तो इस बार कौन सा संस्करण या एडिशन था? You are being asked. The right answer is 10th edition था। कौन सा था? 10th था। इंडिया की साइड से इंडियन नेवी की कौन सी शिप्स ने पार्टिसिपेट किया? I N S Kiltan and I N S Savitri. Okay, चलते हैं आगे। What is the full form of Mishti? Mangrove ecosystem जो है ना हमारा, उसको रिस्टोर करने के लिए वापस, और ये स्कीम अनाउंस की गई थी। सो, इसमें मिष्टी स्कीम जो है, इसमें मिष्टी का कुछ एक्सपैंडेड वर्जन है, वो आपसे पूछा जा रहा है, तो ये तो देखना पड़ेगा। मैनग्रोव इनिशिएटिव फॉर सस्टेनेबल, देखो मैनग्रोव इनिशिएटिव, बिल्कुल mangrove initiative, mangrove initiative, mangrove initiative, mangrove investment तो है ही नहीं, तो ये तो कट हो गया। S H sustainable habitat and tangible income, shoreline habitat tangible income, shoreline habitat tangible investment, नहीं इन्वेस्टमेंट की तो बात यहाँ भी नहीं है। Shoreline habitat tangible income. So आप अगर देखें तो यहाँ बिल्कुल shoreline habitat tangible income mangrove initiative, this is the right answer. So Mishti का फुल फॉर्म क्या है? मैनग्रोव इनिशिएटिव, जिससे शोरलाइन हैबिटेट ठीक हो और जो टेंजिबल इनकम है उसमें भी बढ़ावा मिले, and this is the full form of Mishti. अगर कभी सीधा सीधा आंसर नहीं भी आता है, कोशिश किया कीजिए थोड़े, अ, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशंस लगा करके चीज़ों को पता करने के। कई बार ना, अ, एलिमिनेशन मेथड से भी आंसर तक हम पहुंच जाते हैं। चलिए, ISRO along with which country hosted international conference on spacecraft mission operations यानी S M O P S 2023। ISRO ने कौन से देश के साथ मिलकर के इसको होस्ट किया था या ऑर्गेनाइज किया था? आंसर इज इटली। इसरो और इटली यानी इंडिया एंड इटली थे जिन्होंने international conference on spacecraft mission operations host किया। फर्स्ट एवर फर्नेरियम, फर्न्स होते हैं ना, so first ever fernarium has been set up inside which of these national parks in India. Bharat का एक रा-, राष्ट्रीय उद्यान है, नेशनल पार्क है, जिसके अंदर पहला फर्नेरियम स्टैब्लिश किया जाएगा। पूछा जा रहा है कौन सा है? सो साउथ में ही कहीं है, कौन सा है? Eravikulam national park. Eravikulam national park कहाँ है? केरला के अंदर पड़ता है ये। कहाँ पड़ता है? केरला। और इसी के अंदर पहला फर्नेरियम सेटअप किया जाना है। Based on India state of forest report, एक रिपोर्ट थी जो हमने पढ़ी थी, लेटेस्ट रिपोर्ट ये रिलीज हुई थी I S F R 2021। इसके हिसाब से total forest cover in the country is seven lakh thirteen thousand seven eighty nine square kilometre. ये एक स्टेटमेंट दिया हमको।
This is an increase of how much square kilometre compare to ISFR 2019। हर दो साल में ये रिपोर्ट सामने आती है, ठीक है। तो जो लास्ट रिपोर्ट आई थी 2019 की और जो अब आई है 2021 की, इसमें ये जो टोटल फॉरेस्ट कवर बताया गया है इंडिया के अंदर, वो कितना इंक्रीज हुआ है, किस नंबर से बढ़ा है। है तो टोटल इतना, लेकिन लास्ट रिपोर्ट के मुकाबले कितना बढ़ा है? The right answer is 1540, 1540 square kilometre. The Jatayu Conservation and Breeding Center has been set up as the world's first conservation and breeding center for Asian king vulture in which state of India? तो देखिए, पूरी दुनिया का, पूरे विश्व का पहला ऐसा कंजर्वेशन और ब्रीडिंग सेंटर बना है जो कि एशियन किंग वल्चर के लिए डेडिकेटेड है। इनकी, इनका कंजर्वेशन और इनकी ब्रीडिंग करवाएगा। और ये कहाँ बना है? इंडिया में किसी स्टेट में शुरू हुआ है। इसका नाम क्या है? Jatayu conservation and breeding centre. कौन से स्टेट में इसकी शुरुआत हुई है? आ, ये रहा उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के अंदर, ठीक है। तो अब देखो क्वेश्चन में ही कुछ एक इन्फॉर्मेशन भी आपको मिल रही है। क्वेश्चन इसी तरह से फ्रेम किए गए हैं कि थोड़ी थोड़ी इन्फॉर्मेशन भी आपको मिलते चले, ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिर्फ क्वेश्चन पढ़ लिए, है ना। तो अब आपको पता चला कि दुनिया का पहला कंजर्वेशन ब्रीडिंग सेंटर जो है एशियन किंग वल्चर का, वो जटायु नाम से है और ये कहाँ है? उत्तर प्रदेश के अंदर है। चलो, who has been awarded with 2023 International Prize in Statistics? International Prize in Statistics Nobel Prize माना जाता है स्टैटिस्टिक की फील्ड का, ठीक है। अभी हाल ही में हमने नोबेल प्राइज वाला वीडियो कवर किया है जिसमें हमने नोबेल प्राइज 2023 के सारे विनर्स याद किए हैं। उसके अलावा जितना भी स्टैटिक इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना नोबेल प्राइज से रिलेटेड वो किया है। फिर हमने पी वाई क्यूज का भी डिस्कशन किया है, काफ़ी पावर पैक्ड सेशन था, आपने देखा होगा आई बिलीव। सो उसके अंदर हमने देखा था कि 6 कैटेगरीज हैं जिनके अंदर की नोबेल प्राइज दिया जाता है और स्टैटिस्टिक्स कोई कैटेगरी नहीं थी तो ये अलग से दिया जाता है एक इंटरनेशनल पीस प्राइज, और इसको कहा जाता है कि ये स्टैटिस्टिक्स की दुनिया का नोबेल प्राइज है। नोबेल प्राइज का इससे कुछ लेना देना नहीं, सिर्फ कहा जाता है। तो किसको मिला है हाल ही में? सी आर राव को मिला है। What is raccoon stealer which has been seen in news? Raccoon stealer क्या है? ये नाम या ये एक टर्म हमने न्यूज में देखी, रकून स्टीलर। एनिमल है, मालवेयर है, मतलब ऑप्शंस मैं नहीं बोलूंगी, बताओ कौन क्या है ये? ये एक मालवेयर है। मालवेयर क्या होता है? आम भाषा में बोले वायरस होता है ना, जैसे ऐसे मालवेयर होता है। ईमेल वगैरह के थ्रू आपको कुछ लिंक भेज दिए जाते हैं और आप उस पर क्लिक कर लोगे तो वो आपके पूरे सिस्टम को करप्ट कर देगा। इस तरह का रकून स्टीलर एक मालवेयर है। Which company has recently been given mini Ratna category 1 status? जो कंपनीज होती हैं ना उनको कुछ कैटेगरीज मिल जाती है, मिनी रत्ना, नवरत्ना, महारत्ना, ठीक है। और ये कैटेगरीज जब मिलती हैं तो इनको काफ़ी सारे बेनिफिट्स भी मिलते हैं, इनकी कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी होती है, तो इस तरह से ये ऊपर जाती है। मिनी रत्ना होती है, फिर नवरत्ना होती है, फिर महारत्ना होती है। तो हाल ही में एक कंपनी है जिसको मिनी रत्ना कैटेगरी में डाला गया है इन चारों में से, कौन सी है? एस ई सी आई, यानी solar energy corporation of India, इसको मिला है mini Ratna status.
Who won the gold medal in men's 51 kg freestyle category in Asian Wrestling Championship 2023 held in Astana, Kazakhstan? सवाल तो छोटा ही है, एक्सप्लेनेशन थोड़ा बड़ा है। देखिए, आपसे पूछा जा रहा है किसने गोल्ड मेडल जीता है मेंस 57 kg freestyle wrestling के अंदर। रेस और रेसलिंग कौन से चैंपियनशिप में? एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में। बस सवाल इतना ही है। अब ये कहाँ हुई है एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप, ये इन्फॉर्मेशन है, तो ये अस्ताना कजाकिस्तान के अंदर हुई है। कौन लेकर गया है भाई हमारे लिए गोल्ड मेडल 57 केजी रेसलिंग फ्री स्टाइल, बताइए। तो इनमें अमन सहरावत, अमन ओ सोनिए सहरा बांध के मैं तो आया, तो ये अमन सहरावत जी है जो कि एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप के अंदर 57 फ्री स्टाइल कैटेगरी के अंदर गोल्ड लेकर के आए इंडिया के लिए। What is the name of the mission launched by European Space Agency to Jupiter's moon? Jupiter जो है उसके मून में भेजा जाना है, एक मिशन भेजा गया है और आपसे पूछा जा रहा है कि वो कौन सी यूरोपियन स्पेस, नहीं आपसे पूछा जा रहा है उस मिशन का नाम, यूरोपियन स्पेस एजेंसी है उसने जुपिटर के मून पे एक मिशन लॉन्च किया है, ठीक है, उसकी स्टडी करने के लिए। तो वो मिशन का नाम क्या है? What is that name of that mission which is launched by European Space Agency? इन चारों में से बताइए। जूस, जूस। अब ऑब्वियस सा एक क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा होगा, ये जूस का फुल फॉर्म क्या है, तो ये रहा। तो यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने अपना एक flagship mission JUICE, Jupiter Icy Moon Explorer, ये लॉन्च किया है 14 April 2023 को, जा, जा करके वहां पे स्टडी करने वाला है, ठीक है। I really hope you are enjoying this session. काफ़ी फटाफट फटाफट हम क्वेश्चंस देख रहे हैं, जो भी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है देखते जा रहे हैं, मुझे पढ़ाने में बहुत मजा आ रहा है। Really hope you are also enjoying studying. आगे बढ़े उससे पहले जल्दी से मैं एक चीज़ बता देती हूँ। देखिए, अभी तो हम जो कर रहे हैं वो लास्ट 6 मंथ के करंट अफेयर के क्वेश्चंस डील कर रहे हैं, यानी कि September से लेके April तक के। पर अगर आप प्रॉपर डॉक्यूमेंटेड फॉर्मेट में कुछ 6 मंथ की करंट अफेयर चाहते हो तो जनवरी से लेकर के और जून तक 6 मंथ की न्यूज़ का प्रॉपर कंपाइलेशन आपको 6 मंथली मैगजीन में मिल जाएगा। ये आपको parcham ऐप पे अवेलेबल है, PDF फॉर्मेट है, एक्टिव लिंक्स हैं। तो जैसे हम मंथली सीए करते हैं ना, उसी तरह से अलग अलग कैटेगरी के अंदर स्पोर्ट्स अलग, इंटरनेशनल न्यूज़ अलग, स्कीम्स अलग, एटसेट्रा एटसेट्रा, आपको एक कंपाइलेशन मिल जाएगा। डिटेल में अगर आपने पढ़ लिया है और आप क्विक रिविजन करना चाहते हो या बिल्कुल लास्ट मिनट तैयारी करने वाले बच्चे हो, पढ़ते ही नहीं हो बहुत ज़्यादा, ठीक है, तो आपके लिए ये एक डॉक्यूमेंट बहुत काम का है, सीए रफ्तार। ये भी 6 मंथ का कंपाइलेशन है। देखो इस तरह से सारी कैटेगरीज अलग अलग आपको मिलेंगी, लेकिन यहाँ सिर्फ हेडलाइंस होंगी, सिर्फ 2-3 लाइन के अंदर जो मेन न्यूज़ है वो डिटेल ज़्यादा नहीं डाली गई है। तो अगर आपको हेडलाइन कंपाइलेशन चाहिए जनवरी टू जून तो आप इस डॉक्यूमेंट की तरफ जा सकते हो, ये भी parcham ऐप पे अवेलेबल है, ठीक है जी। लिंक आपको यहाँ आई बटन पे मिल जाएंगे जो भी इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा यस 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 उसके अलावा ये जो वीडियो है ना, इसके टाइटल पे अगर आप क्लिक करोगे तो नीचे आपको एक डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा, वहाँ पे सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स दिए हुए हैं जो भी आपके काम के होंगे। टेलीग्राम चैनल के सारे जो सोशल मीडिया है उनके ऐप के, कोर्सेज के, सब्सक्रिप्शंस के, PDF के, प्लेलिस्ट के, एवरीथिंग इज अवेलेबल देयर। ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। So which states mircha rice has recently received the geographical indication tag? अगला राइस कौन सा आगे मैंने आपको बताया था, काफी सारी राइस आएंगे। सो, नागरी दुबराज हमने पहले किया था छत्तीसगढ़ का। अब ये जो मिर्चा राइस है इसको कौन से स्टेट से जीआई टैग मिला है? मिर्चा, बहुत मिर्चा कौन खाते हैं? बिहारी खाते हैं। सो, बिहार से मिला, याद करवा रही, नहीं खाते होंगे हो सकता है। So Bihar, alright. The world's tallest Nataraj statue was installed installed at Bharat Mandapam. दुनिया की सबसे टॉलेस्ट नटराज जी की स्टैचू कहाँ इंस्टॉल की गई? भारत मंडपम के अंदर की गई, जो कि जी ट्वेंटी समिट का वेन्यू था दिल्ली के अंदर। आपसे पूछा जा रहा है who made this statue, ये स्टैचू बनाई किसने थी? ठीक है, तो who was the sculptor of this, मूर्तिकार कौन थे चारों में से? राधा कृष्णन स्थापति जी, राधा कृष्णन स्थापति। अब देखिए नटराज जी की मूर्ति है, शिव जी का अवतार, मतलब शिव जी का एक रूप माना जाता है ना नटराज नृत्य करते हुए, तो यहाँ नटराज है, यहाँ राधा कृष्णन है, तो भगवान भगवान का एसोसिएशन राधा कृष्णन स्थापति, आप याद रख सकते हो। Name the traditional folk dance which has recently entered the Guinness Book of World Records for the largest traditional dance form performed at a single venue. आपसे पूछा जा रहा है एक ट्रेडिशनल फोक डांस है, ठीक है, लोक नृत्य है एक ट्रेडिशनल, जिसको हाल ही में Guinness book of world record में जगह मिली है। क्यों? क्योंकि लार्जेस्ट ट्रेडिशनल फोक डांस जो कि एक ही जगह पे परफॉर्म किया गया बहुत सारे लोगों द्वारा, और वो कौन सा फोक डांस है आपसे पूछा जा रहा है? बिहू। कौन सा है? बी आंसर मार्क्ड है यहाँ पे, तो I am so sorry, answer marked है, नहीं देखना चाहिए था। बिहू, बिहू को मिला है। ओके, कहाँ का है ये बिहू? असम का है। All right. Which country recently launched its first Earth, uh, first Earth observation satellite, Taifa 1 satellite, into orbit? Earth observation satellite है किसी देश की पहली और उसका नाम है ताइफा वन। और ये कौन से देश की है जो हाल ही में लॉन्च की गई है? ताइफा वन सैटेलाइट कौन से देश ने लॉन्च की है? किसने की है? कीनिया ने की है। आपकी कोई ताई जी है? ताई, तो इमेजिन कीजिए आपकी ताई जो है ना वो कीनिया से आई हुई है। हाँ, कीनिया वाली ताई है आपकी, तो ताइफा ताई आप ले सकते हो, कीनिया वाली ताई। सतवान और जुड़ शीतल, सतवानी या सतवान और जुड़ शीतल जो है, these are the festival celebrated in which state और यूनियन टेरिटरी। सो सतवान, जुड़ शीतल, यहाँ पे तो कोई यूनियन टेरिटरी है ही नहीं और एक्सप्लेनेशन यहाँ नहीं डाला है मैंने, अगले स्लाइड पर डाल दिया। सो, सतवान और जुड़ शीतल कहाँ के हैं फेस्टिवल? ये ये बिहार के फेस्टिवल्स हैं। सत्तू इस टाइम पे सत्तू बनाया जाता है। सो, ये जो फेस्टिवल है नेचर से रिलेटेड है, हार्वेस्ट टाइम में मनाया जाता है, पर्टिकुलरली जो समर सीजन है ना उसकी शुरुआत के टाइम पे सत्तू तभी बनाया जाता है, तभी खाया जाता है। और आ, मैथिली न्यू ईयर के तौर पे जुड़ शीतल को सेलिब्रेट किया जाता है।
Which of the following state has bagged the national award for best implementation of Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana in the country? कौन सा राज्य है जिसने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का सबसे बढ़िया इंप्लीमेंटेशन करके और नेशनल अवार्ड जीता है? Okay, the answer is, the answer is Karnataka. Karnataka. इन्होंने कोई नाटक नहीं किया है कि भाई अच्छा हमें, अ, इतनी फसल बीमा करवाने थे, हमने इतने नहीं करवाने, ये नहीं करवाना, नहीं, बढ़िया से सारे इंप्लीमेंटेशन किए हैं and they have won the award. Who is the author of the book titled Sachin at the rate 50 Celebrating a Maestro? एक किताब है जिसका नाम है Sachin at the rate 50 Celebrating a Maestro. किसने लिखी है इनमें से, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो बोरिया मजुमदार, बोरिया मजुमदार। सचिन तेंदुलकर को खेलते हुए देख के कभी बोर हो सकते हैं हम? हो सकते हैं? ही सच अ माइस्ट्रो। सो सचिन इतने बड़े माइस्ट्रो हैं कि हम कभी बोर नहीं हो सकते, तो बोरिया मजुमदार। छोटे छोटे हिंट दे रही हूँ जहां भी मुझे लग रहा है, ताकि आपको सीधी सपाट इंफॉर्मेशन है दिमाग में स्टोर करने में हेल्प हो सके। Who has become the first woman Air Force officer to receive the gallantry award? कौन पहली महिला एयरफोर्स ऑफिसर बनी जिन्हें कि गैलेंट्री अवार्ड मिला? गैलेंट्री अवार्ड क्या होता है? वीरता के लिए जो अवार्ड दिया जाता है। तो इनमें से कौन है वो? डीएम, डीएम दीपिका मिश्रा। इस पे भी शॉर्ट बनाया था मैंने, जल्दी से अपने फ्रेंड्स को डीएम करके बताओ पहली वुमेन एयरफोर्स ऑफिसर जिनको गैलेंट्री अवार्ड मिला, डीएम दीपिका मिश्रा। इनको वायुसेना मेडल मिला है फॉर एक्स्ट्राऑर्डिनरी करेज जो इन्होंने मध्य प्रदेश ऑपरेशन में फ्लड रिलीफ के दौरान शो की थी। What is the rank of India in World Bank's Logistic Performance Index 2023? तो आप देखो एक इंफॉर्मेशन यहीं छुपी हुई है। लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स जो होता है कौन उसको रिलीज करता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ठीक है। जैसे, अ, आपसे बॉडी पूछी जा सकती है कि ये जो, अ, इंडेक्स है इसको कौन रिलीज करता है, तो यहाँ पे भी लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स कौन रिलीज करता है, वर्ल्ड बैंक रिलीज करता है, और उसके अंदर आपसे इंडिया का रैंक पूछा जा रहा है। The right answer is 38। India ranked 38 out of 139 countries, ठीक है। वर्ल्ड बैंक इसको रिलीज करता है। टॉप किसने किया भाई? सिंगापुर ने टॉप किया है logistic performance index 2023। Then the book title cross court, एक बुक है जिसका टाइटल है cross court, is the autobiography of which sports person? ये किस स्पोर्ट पर्सन की आत्मकथा है, यानी ऑटोबायोग्राफी है। क्रॉस कोर्ट है, कोर्ट से रिलेटेड कुछ है, तो may be tennis, badminton, something कुछ होता होगा। देखिए इनमें से जयदीप मुखर्जी, जयदीप मुखर्जी हैं जिनकी ये ऑटोबायोग्राफी है क्रॉस कोर्ट। कोर्ट होता है तो क्रॉस कोर्ट बॉल डाली जाती है ना टेनिस के अंदर, उससे आप ध्यान रखेंगे। चलिए, which state in India has topped in terms of number of water bodies as reported in the first ever census of water bodies across the nation conducted by Union Ministry of Jal Shakti? सवाल बड़ा लग रहा है, बहुत बेसिक सा सवाल है। देखिए, यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति है, उसने पहला वाटर बॉडीज का सेंसस कंडक्ट करवाया। उस सेंसस के हिसाब से कौन सा स्टेट है जिसके पास maximum number of water bodies है, ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो इंडिया का पहला वाटर सेंसस हुआ जो किसने करवाया? मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने करवाया। सबसे ज्यादा वाटर बॉडीज कौन से स्टेट के पास है? वेस्ट बंगाल के पास है। सबसे मिनिमम किसके पास है?
सबसे मिनिमम है सिक्किम के पास में, ठीक है। चलते हैं आगे। India's first water metro services has been inaugurated in which state? Bharat की पहली वाटर मेट्रो सर्विसेज कौन से स्टेट में शुरू हुई है? वहीं जहां पे पहला वाटर बजट था। वाटर बजट कहाँ था? केरला के अंदर था, ये भी केरला के अंदर है। Name the rescue operation launched by Indian government to bring back its stranded citizens from conflict-ridden Sudan. तो इंडियन गवर्नमेंट ने एक रेस्क्यू मिशन चलाया जहां पे कॉन्फ्लिक्ट में था सूडान और वहां से अपने इंडियन सिटीजन्स को वापस ला सके। उस मिशन का नाम आपसे पूछा जा रहा है। तो सूडान से अपने लोगों को वापस लाने के लिए कौन सा मिशन चलाया गया? कौन सा मिशन? ऑपरेशन कावेरी, कावेरी, ठीक है, Kaveri Sudan. Which company has recently got the status of Navratna Central Public Sector Enterprise? अभी मैंने बताया था मिनी रत्न, नवरत्न, महारत्न, तो एक एंटरप्राइज है इनमें से जिसको नवरत्न का स्टेटस मिला है हाल ही में। कौन सी है? आर वी एन एल यानी rail Vikas Nigam limited. Bihan Mela is an annual festival celebrated by Kondh tribe in which state? तो कौन से मेले की बात हो रही है? बिहान मेले की बात हो रही है। कोई एक ट्राइब है जो इसको सेलिब्रेट करती है, तो पूछा जा सकता है बिहान मेला कौन सी ट्राइब सेलिब्रेट करती है? कौन सी ट्राइब करती है? अभी कहाँ कहाँ? ओडिशा के अंदर होता है, ओडिशा के अंदर। तो इमेजिन करिए बहन है अगर आपकी कोई दूर की होगी, अगर रियल नहीं है तो एकदम से बैठे बैठे उड़ने लग गई, <laughs> भूत प्रेत समथिंग समथिंग आ गया, ऐसा कुछ याद कर लीजिए, एक बार विजुअलाइज कर लीजिए, बैठे बैठे उड़ने लग गए। तो बिहान मेला ओडिशा के अंदर है, आप भूलेंगे नहीं। The forty second summit of Association of South East Asian Nation यानी आसियान स्टार्टेड इन इंडोनेशिया। तो एक तो आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई कि जो फोर्टी सेकेंड समिट था आसियान का वो कहाँ हुआ? इंडोनेशिया के अंदर हुआ। व्हाट इज द थीम? ये तो हेल्ड होगा, स्टार्टेड नहीं होगा, है ना, इंडोनेशिया में हुआ। What is the theme of ASEAN 2023? इस बार का जो समिट हुआ ना उसकी थीम क्या रही, ये पूछा जा रहा है। तो इन चारों में से ASEAN affairs epicentre of growth. In which place the sixth Indian Ocean Conference was held? In which place the sixth Indian Ocean Conference? तो इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस है, सिक्स्थ एडिशन जो था इस बार हुआ, कहाँ हुआ? सो, इन सब में बांग्लादेश के ढाका के अंदर इसको कंडक्ट किया गया। Who has been conferred the first Govind Swarup Lifetime Achievement Award? Award का नाम क्या है? पहला एडिशन है, फर्स्ट है तो इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है ना। Govind Swarup Lifetime Achievement Award instituted by Astronomical Society of India. तो कौन देता है Govind Swarup Lifetime Achievement Award? किसने दिया? एएसआई ने, एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया ने दिया। किसको मिला है ये पहला? तो इन चारों में से जयंत नार्लिकर जी को मिला है, Jayant Narlikar. India and which country have recently jointly launched the 50 startup exchange program to promote collaboration and exchange between the startup ecosystems of two countries? यानी दो देश हैं जिन्होंने 50 स्टार्टअप एक्सचेंज प्रोग्राम लॉन्च किया है। एक तो भारत है, दूसरा कौन सा है, ताकि स्टार्टअप एक्सचेंज वगैरह स्मूथ हो सके। तो इन चारों में से आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। इंडिया और बांग्लादेश ने शुरू किया है।
India has launched Operation Karuna. इससे पहले हमने ऑपरेशन कावेरी देखा था, वो सूडान में जो हमारे भारतीय फंसे हुए थे उनको लाने के लिए था। अब India has launched Operation Karuna to help which country devastated by cyclone Mocha. इसको मौका बोलते हैं, मोचा नहीं बोलते हैं, ठीक है, मौका। सो साइक्लोन मौका जो आया किसी एक कंट्री में आया और वहां पे अपने लोगों को बचाने के लिए इंडिया ने ऑपरेशन करुणा भेजा, ठीक है, और ना सिर्फ अपने लोगों को बचाने के लिए, वहां पे हेल्प प्रोवाइड करने के लिए भेजा। तो कौन सी कंट्री के अंदर मौका आया? सोचो सोचो सोचो, म्यांमार के अंदर आया, म्यांमार के अंदर। ओके, सो करुणा, इतनी मार पड़ी ना किसी को, इतनी मार पड़ी, हमें करुणा आ गई उसके ऊपर। तो म्यांमार के अंदर या म्यांमार से रिलेटेड है ऑपरेशन करुणा। और वो क्यों हुआ ऑपरेशन? क्योंकि साइक्लोन मौका वहां पे हिट किया था। ओके, आगे बढ़े उससे पहले अगेन, क्योंकि हर दिन हजारों बच्चे जुड़ते हैं और इस वीडियो में भी कई नए बच्चे जुड़े होंगे, तो उनको मैं बता दूं कि अगर आप अगले साल आने वाले SSC की तैयारी कर रहे हो, 2024 को टारगेट कर रहे हो, वो कोई भी एग्जाम हो SSC के अंडर में, तो आपके लिए पूरा जनरल अवेयरनेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमने उठा रखी है। आप यहाँ से एक प्लेटफॉर्म से तैयारी कर सकते हैं। parcham ऐप पे जाकर के चेकआउट कर लीजिए कोर्स। इसके अंदर पूरा जनरल अवेयरनेस कवर होगा, polity, economics, history, science, geography, strategy के हर एक सब्जेक्ट के इंडिविजुअल कोर्स भी मिल जाएंगे। कई बार बच्चे के एक दो कोर्स पहले से सब्जेक्ट तैयार होते हैं, मान लीजिए आपने बैचलर्स ही उसमें किया था, आपका साइंस अच्छे से हुआ है, बाकी सारे सब्जेक्ट नहीं है, तो आप इंडिविजुअल भी ले सकते हो। ओके, स्टैटिक जी के जो मेरा कोर्स है वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर को इंडिविजुअल भी लॉन्च हो जाएगा, राइट। इसके अंदर आपको रिकॉर्डेड लेक्चर, PDF डाउनलोड तो ऑप्शन मिलेगा ही, लाइव प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशंस भी हम रखेंगे। उसके अलावा डिटेल PYQ डिस्कशन होंगे, मॉक पेपर्स भी डिस्कस किए जाएंगे एंड इसमें फेज्ड मैनर में आपको लेक्चर्स मिलेंगे, यानी कुछ लेक्चर्स अभी आपको दे दिए गए हैं और हर हफ्ते हर दिन कोई ना कोई कोई ना कोई लेक्चर इसमें डाला जाएगा। उसका पूरा शेड्यूल डाला गया है क्योंकि हर लेक्चर री रिकॉर्ड हो रहा है, अपडेटेड कंटेंट के साथ आपको दिया जाएगा। तो आपका एग्जाम आएगा जुलाई में, है ना, जुलाई से ही कैलेंडर स्टार्ट होता है SSC का। उससे पहले मार्च April तक सब कुछ आपका वाइंड अप हो चुका होगा। जैसे जैसे टॉपिक्स डलते जा रहे हैं वैसे वैसे हमारे साथ तैयारी कीजिए, you will be good to go. आपका जीए के लिए कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। कहाँ से चेकआउट कर सकते हैं इसको? parcham ऐप से कर सकते हैं। एंड अभी फेस्टिव टाइम चल रहा है, बहुत सारे डिस्काउंट्स चल रहे हैं, अगर लेना है तो make use of the discounts. चलिए आगे बढ़ते हैं। Arjun Ram Meghwal has been appointed as the new law and justice minister. Again एक स्टेटमेंट आ गई, हमारे नए लॉ एंड जस्टिस मिनिस्टर कौन है भाई? अर्जुन राम मेघवाल है। लेकिन अगर ये इस पोजीशन पे आए तो किरेन रिजिजू जो पहले इस पोजीशन पे थे उनका क्या हुआ? तो वही पूछा जा रहा है। Previous law and justice minister Kiren Rijiju has been assigned which ministry? Kiren Rijiju को अब कहाँ भेज दिया गया? अगर अर्जुन राम मेघवाल आ गए हैं लॉ एंड जस्टिस मिनिस्टर, तो इनमें से किरेन रिजिजू क्या संभाल रहे हैं? मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस संभाल रहे हैं, ठीक है। चलिए, Who has won the International Booker Prize for Time Shelter? International Booker Prize. हमने चेतना मारू की देखी थी वेस्टर्न लेन, वो बुकर प्राइज के लिए शॉर्टलिस्ट हुई थी। ये इंटरनेशनल बुकर प्राइज है। दोनों में डिफरेंस क्या होता है? बुकर प्राइज इंग्लिश में ही किताब लिखी गई है और उसको नॉमिनेट कर दिया गया। इंटरनेशनल बुकर प्राइज में किसी भी भाषा में किताब लिखी गई हो लेकिन इंग्लिश में ट्रांसलेटेड हो, ठीक है, तो यहाँ पे ट्रांसलेशन वाली किताबों को कंसिडर किया जाता है। इंटरनेशनल बुकर प्राइज किसे मिला? टाइम शेल्टर किताब को मिला। टाइम शेल्टर किसने लिखी है पूछा जा रहा है, तो जी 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 जॉर्जी गॉस्पेटनोव ने लिखी है। और इंटरनेशनल बुकर प्राइज में क्योंकि ट्रांसलेशन होता है तो ट्रांसलेटर का नाम भी हो जाता है इंपॉर्टेंट। कौन है translator? Angela Rodell. Angela Rodell. Which country has successfully test launched a ballistic missile Kheibar with a range of around 2000 kilometers? Ballistic missile है और उसको लॉन्च किया है किसी एक कंट्री ने और इसकी रेंज कितनी है बॉलिस्टिक मिसाइल की? 2000 किलोमीटर दूर जाकर के अपने टारगेट को मार सकती है। तो आपको खबर है किसने लॉन्च की है खैबर? खबर है ईरान ने लॉन्च की है, ईरान ने लॉन्च की है। ओके, चलिए। Union government has extended Atal Bhujal Yojana, Atal Jal Yojana भी बोलते हैं इसको, Atal Bhujal Yojana for two more years, दो और सालों के लिए इसकी अवधि को बढ़ा दिया गया है अटल भूजल योजना को। कब तक के लिए? दिसंबर 2025। In which year Atal Bhujal Yojana was launched? 2025 तक के लिए इसको एक्सटेंशन मिल गया है, but the scheme was launched in which year you are being asked this, और इसको लॉन्च किया गया था 2019 में, 19 के अंदर, ठीक है। कैसे याद रख सकते हो? 2014 में इलेक्शन हुए, फिर 19 में हुए, तो जब इलेक्शन हुए तो कुछ ना कुछ नई स्कीम्स आई, ऐसे याद रख सकते हो। Which AIIMS has become the first AIIMS to receive National Accreditation Board for Hospitals and Healthcare Providers, यानी नब एक्रेडिएशन। बहुत सारे एम्स हैं इंडिया में, तो उनमें से कौन सा पहला एम्स बन गया है जिसको एन ए बी एच एक्रेडिएशन मिल गया है? जब आपको एन ए बी एच एक्रेडिएशन मिल जाता है ना, तो आपके जो हेल्थ केयर की जो क्वालिटी है ना, वो ग्लोबल स्टैंडर्ड्स जैसी है, ऐसा आपको सर्टिफिकेशन हो जाता है एक तरह से। तो बताइए, नब न से शुरू हो रहा है तो आई एम्स नागपुर, न न कनेक्शन से याद रखिएगा। नब एक्रेडिएशन किसको मिला है? एम्स नागपुर को मिला है। Who has been appointed as the first woman Secretary General of WMO, World Meteorological Organization है, जो यूएन के ही सिस्टम का पार्ट है, यानी यूनाइटेड नेशन बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिल करके अपने गोल्स को पूरा करता है। तो उनमें से एक ऑर्गेनाइजेशन है WMO, World Meteorological Organization, जो क्लाइमेट और जो भी एटमॉस्फेयर में चेंजेस आ रहे होते हैं या एटमॉस्फेयर से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं वो ये uh, इसको कोऑर्डिनेट करती है। तो उसको पहली वुमेन सेक्रेटरी जनरल मिली है, लेकिन अभी इन्होंने पोजीशन नहीं संभाली है, ध्यान सुनिएगा, इनका अपॉइंटमेंट निश्चित हो चुका है, लेकिन ये अपनी पोजीशन कब संभालेंगी? फर्स्ट ऑफ जनवरी 2024 से, ठीक है। अभी ताला से कोई व्यक्ति है, मुझे तालस तालस। सो अभी ही इज़ दी हेड, ठीक है, तालस ही होगा। मुझे हिंट याद है क्योंकि मुझे ताला याद है, सो तालस या ताले ऐसे ही कोई हैं, आ, वो अभी सेक्रेटरी जनरल है। तो first woman secretary general W M O की कौन अपॉइंट हुई हैं जो कि पोजीशन लेंगी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2024 से? What is the answer? Celeste Saulo. Celeste Saulo. Solo तो बाहर की मेट्रोलॉजी का कुछ पता ही नहीं चलेगा, बाहर कैसा मौसम हो रहा है, बादल आ रहे हैं, धूप आ रही है, क्या आ रहा है, सोते रहोगे तो सोलो भाई, ठीक है, ऐसे करके याद किया जा सकता है। Which country signed MOU with India for development of Phukot Karnali hydroelectric project? Phukot Karnali hydroelectric project के लिए भारत के साथ ने कौन से देश, भारत के साथ कौन से देश ने एक समझौता ज्ञापन यानी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पे सिग्नेचर किए हैं? आंसर इज नेपाल। नेपाल ने किए हैं। Which union ministry launched the unified registration portal for Gobardhan? Gobardhan scheme जो है अब उसको बेटर मैनेज करने के लिए एक यूनिफाइड रजिस्ट्रेशन पोर्टल बना दिया गया है। आपसे पूछा जा रहा है ये जो पोर्टल है ये किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है जी? उसी ने किया होगा जो गोवर्धन से डील करती है। कौन सी मिनिस्ट्री है? बहुत कंफ्यूजिंग ऑप्शन से बच्चे गलत कर सकते हैं। The answer is ministry of Jal Shakti. Jal Shakti इससे डील करती है। India's first international cruise ship M V Empress, statement है एक तो कि इंडिया की पहली इंटरनेशनल क्रूज शिप का क्या नाम है? एम वी एम्प्रेस नाम है। Has been flagged off for which city? उसको हरी झंडी दिखाई गई है कौन से सिटी नहीं सॉरी कंट्री, कौन से कंट्री जाने के लिए, यानी इंडिया से रवाना होकर के पहली इंटरनेशनल क्रूज शिप भारत की जो कि एम वी एम्प्रेस है वो कौन से देश के लिए रवाना हुई? ठीक है, बताइए आंसर। श्रीलंका। श्रीलंका नीचे है हमारे पड़ोसी। Who is the first Indian fencer to win a medal in Asian Championship? एक पतली सी तलवार जैसी होती है फेंसिंग, ठीक है, तो पहली फेंसर भारत की जो कि एशियन चैंपियनशिप के अंदर मेडल लेके आई है, कौन सा मेडल है? ब्रॉन्ज मेडल है। देख लीजिए ब्रॉन्ज मेडल लाई है एशियन फेंसिंग चैंपियनशिप में। ये चैंपियनशिप कहाँ हुई? चाइना के अंदर हुई। तो ये इन्फो हो गई। अब बताइए नाम बताइए। फेंसिंग में तो एक नाम बहुत पॉपुलर है, भवानी देवी। जैसे माँ भवानी के हाथ में होती है ना तलवार, ऐसे Bhavani Devi. What is the rank of India in Global Gender Gap Index 2023 released by WEF? Info भी मिल गई। देखिए इंडिया का रैंक पूछा जा रहा है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023 में, जेंडर के बीच में जो गैप आ रहे हैं अपॉर्चुनिटीज में हर चीज़ के अंदर, ये जो इंडेक्स है कौन इशू करता है? ग्लोबल इकोनॉमिक फोरम WEF करता है। इंडिया का रैंक क्या है जी? इंडिया का रैंक है 127, 127 out of 146 countries. WEF release करता है। टॉप पे कौन है? आइसलैंड। मेल और फीमेल में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है यहाँ पे जेंडर के अंदर, अपॉर्चुनिटीज़ में, उनकी ग्रोथ में, Etcetera etcetera. In which of the following state the historic Kharchi Puja has been celebrated recently? Kharchi Puja का संबंध कौन से स्टेट से है? खर्ची पूजा, खर्ची पूजा त्रिपुरा से डील करती हुई है। खर्ची मिली अभी ये त्योहार पे, ट्री के नीचे बैठ करके अपनी खर्ची गिन रहे हो, अरे इतने रुपए मिल गए, इतने रुपए मिल गए। खर्ची पूजा त्रिपुरा याद रहेगा। Which Indian city recently joined the World Cities Cultural Forum? World Cities Culture Forum को ज्वाइन करने वाली पहली इंडियन सिटी हाल ही में जिसने ज्वाइन किया है वो सिटी कौन सी बन गई है इन चारों में से? बेंगलुरु। कौन सी? Bengaluru. Akira, Akira which is in news recently, what is it? थोड़ा क्वेश्चन की फ्रेमिंग लैंग्वेज थोड़ा गड़बड़ सा है, बच्चों जैसा लैंग्वेज है, पर anyways Akira which was in news recently is a type of, is a type of, चारों में से क्या है अकीरा? सो, क्या है? इंटरनेट रैंसमवेयर है। इंटरनेट रैंसमवेयर, इंटरनेट से आपको पहले फंसाएंगे, उसके बाद आपसे घूसखोरी ऐसा करेंगे, इंटरनेट रैंसमवेयर है। मालवेयर, रैंसमवेयर्स, ये सारे अलग-अलग तरीके साइबर अटैक के तरीके होते हैं। India's first cannabis medicine project, India's first cannabis medicine project is to be pioneered in which city, is set to be pioneered. तो पहला, भारत का पहला कैनबिस मेडिसिन प्रोजेक्ट जो है, जो हम बोलते हैं भांग, भांग से रिलेटेड मेडिसिन का प्रोजेक्ट कौन से सिटी के अंदर शुरू किया जाएगा? आंसर इज जम्मू, जम्मू के अंदर किया जाएगा, ये अनाउंसमेंट हो चुका है। Tankai method which was seen in news recently is associated with which process? Tankai method कौन से प्रोसेस से जुड़ा हुआ है, यानी किस काम में आता है ये टंकाई मेथड जो है इन चारों में से? The answer is ship building. अधिकतर लोग हो सकता है ये कर दें या फिर ये मार्क या ये मार्क कर दें, पर इट इज शिप बिल्डिंग में काम में आता है टंकाई मेथड। ज़्यादा कुछ आ, कीले वीले ना ठोक करके सीधे एक वुड से एक, एक बोट या शिप बनाना, उस, उस कला को बोलते हैं टंकाई मेथड। और उसके लिए agreement has been reached between ministry of culture and Indian navy, ताकि जो ट्रेडिशनल टंकाई मेथड है शिप बिल्डिंग का उसको रिस्टोर किया जा सके। इसमें ज़्यादा टुकड़ों टुकड़ों को जोड़ के चीज़ें नहीं बनाई जाती हैं, बिना टाके लगाए, ऐसे समझिएगा, ठीक है। Which player won the men's title of Wimbledon Grand Slam 2023? Wimbledon Grand Slam 2023 men's title किसने जीता है पूछा जा रहा है। आंसर इज कार्लोस अल्कराज। यहीं पे मैं भी आपसे एक क्वेश्चन करूंगी, मैं भी तो करूं, मैं सारे आंसर दिए जा रही हूँ आपको। बताइए इसी में विंबलडन ग्रैंड स्लैम 2023 के अंदर फीमेल में यानी विमेन इंडिविजुअल इवेंट किसने जीता है? मेन में तो कार्लोस अल्कराज ने जीता है, विमेन में किसने जीता है बताएंगे जल्दी से? चलिए बताइए, बढ़ते हैं आगे। So National Institute of Industrial Engineering renamed as Indian Institute of Management Mumbai. आपको बता रहे हैं ये कि National Institute of Industrial Engineering जो है उसका नाम अब चेंज होके क्या हो गया, आईआईएम मुंबई हो गया। This will be what number of IIM in the country? IIM कौन से नंबर का आईआईएम अब ये बन गया है इंडिया में, यानी टोटल कितने आईआईएम हो गए हैं इसके साथ? ट्वेंटी फर्स्ट नंबर का ये बन चुका है, ठीक है। सो आईआईएम मुंबई का पहले नाम क्या था, यानी कौन सा इंस्टीट्यूशन था जिसको चेंज करके आईआईएम मुंबई किया गया? National Institute of Industrial Engineering. What is the revised timeline for listing share on stock exchanging after the closure of IPOs as per SEBI's recent decision? SEBI का recent decision आया है कि जैसे ही आईपीओ क्लोज होता है तो कितने टाइम के अंदर जो शेयर हैं वो लिस्ट हो जाने चाहिए, तो T plus three days, T plus three days के अंदर, ट्रांजैक्शन प्लस थर्ड थ्री डेज के अंदर। Which edition of famous Nehru Trophy Boat Race 2023 is was held? Was held at Punnamada Lake in Alappuzha district of Kerala. तो सबसे पहली बात, जो नेहरू ट्रॉफी बोट रेस है वो अलापुझा डिस्ट्रिक्ट केरला के अंदर हुई। कौन सी लेक पे हुई? पुन्नमड़ा लेक के अंदर हुई। कौन सा एडिशन था इस रेस का जो इस साल किया गया? Answer is sixty ninth edition. कौन सा edition? Sixty nine. How many gallantry awards have been approved by the President on the occasion of 77th Independence Day? 77th Independence Day के अवसर पर जो हमारी प्रेसिडेंट साहिबा हैं उन्होंने कितने गैलेंट्री यानी वीरता अवार्ड्स जो है उनको अप्रूव किया है? Answer is 76। 77 Independence Day पे 76 को। What is the name of India's first long range revolver? Long range revolver जो पहली है भारत की, उसका नाम क्या है? प्रबल। प्रबल नाम है इसका। Which portal has been launched by RBI to track unclaimed deposits deposited in the bank? ऐसे डिपॉजिट जो बैंक में पड़े हुए हैं जिनको किसी ने क्लेम नहीं किया है, तो उनका क्लेम इजी हो जाए, एक सिंगल पोर्टल पे सारे बैंक के अनक्लेम्ड डिपॉजिट दिख जाए, ऐसा एक पोर्टल लॉन्च किया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, उसका नाम क्या है पूछा जा रहा है। तो answer is Udgam portal. Udgam. Which country has won FIFA Women's World Cup 2023 title? FIFA Women's World Cup 2023 किसने जीता भाई? स्पेन ने जीता। हराया किसको ये भी बता दो। इंग्लैंड को हराया। स्पेन ने जीता, इंग्लैंड को हराया। ओके, देन कहाँ हुआ था वो? सिडनी के अंदर हुआ फिनाले, है ना। चलो, what is the goal of Likaru Migla Fukche road project in Ladakh? Goal क्या है, यानी क्यों है ये प्रोजेक्ट, किस लिए ये प्रोजेक्ट चल रहा है, क्या बनाना चाह रहे हो आप? So what is the goal of Likaru Migla Fukche road project in Ladakh? इस प्रोजेक्ट से क्या बनाने की कोशिश की जा रही है? तो राइट आंसर ढूंढो, थोड़ा पढ़ने में टाइम लगेगा, कोई बात नहीं। लॉन्गेस्ट रोड इन लद्दाख बनाना चाह रहे हैं क्या? Highest motorable road in the world बनाना चाह रहे हैं क्या? टूरिस्ट रोड बनाना चाह रहे हैं, रिमोट विलेजेस को कनेक्ट करना चाह रहे हैं, क्या बनाना चाह रहे हैं? Answer is B, to build the highest motorable road in the world. अभी कौन सी हाईएस्ट मोटरेबल रोड? उमलिंगला पास है, ठीक है, उमलिंगला है। तो उमलिंगला के बाद जब ये लिकरू मिगला फुकचे रेडी हो जाएगा, ये सबसे हाईएस्ट मोटरेबल रोड दुनिया की हो जाएगी।
Bindeshwar Pathak who passed away recently is associated with which field? Was associated with which field? तो बिंदेश्वर पाठक जी का हाल ही में निधन हो गया। कौन सी फील्ड से ये जुड़े हुए थे आपसे पूछा जा रहा है। He was a social worker. इनको टॉयलेट मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था, इस पदक से नाम जाना जाता था। पद्म भूषण भी इनको मिला था। और सुलभ इंटरनेशनल एक फाउंडेशन है जिसके चलते सुलभ शौचालय वगैरह सब बनाए गए। तो टॉयलेट मैन ऑफ इंडिया कौन है? पाठक साहब, Bindeshwar Pathak ji. Who is the best act, who is the best actor award? Who won the, who won the best actor award at 69th National Film Awards 2023? 69th National Film Award जो पहले अनाउंस किए गए, अब हाल ही में दे दिए गए हैं। तो उसके अंदर बेस्ट एक्टर किसने जीता है भाई? अल्लू अर्जुन ने जीता है। बाकी भी देख लेते हैं, बेस्ट एक्ट्रेस दो ने शेयर किया है। तो अल्लू अर्जुन ने कौन सी मूवी के लिए? पुष्पा द राइज के लिए जीता है। Sukumar was the director of this movie. Director भी ध्यान रख लीजिएगा, एग्जामिनर पूछ लेता है, है ना। मूव, अ, कौन सी फीमेल एक्ट्रेसेस, फीमेल एक्टर्स हैं जिनको मिला? आलिया भट्ट और कृति सनोन को मिला है, गंगूबाई काठियावाड़ी और मिमी के लिए respectively. Rocketry the Nambi effect जो आर माधवन की है मूवी, डायरेक्ट भी इन्होंने की है, बेस्ट फीचर फिल्म मिला है इसको। ISRO is preparing a new moon mission named LUPEX in association with which country? तो इसरो एक नया मून मिशन पे काम कर रहा है, ल-, उस मिशन का नाम क्या है? ल्यूपेक्स। लेकिन इसरो का मिशन नहीं है ये अकेले, वो साथ में किसी और देश के साथ मिलके कर रहा है। कौन सा देश है साथ में? जापान। जापान के साथ में ल्यूपेक्स। ऐसे जे बना दो, ऐसे एल बना दो, तो ल्यूपेक्स ध्यान रख लीजिएगा। सो ल्यूपेक्स का फुल फॉर्म देख लेते हैं हम, ल्यूनर पोलर एक्सप्लोरेशन मिशन, ल्यूपेक्स। और ये कोलैबोरेशन होगा जाक्सा और इसरो के बीच में। JAXA is Japan space agency, Japan aerospace exploration agency. जैसे इंडियन स्पेस एजेंसी कौन सी है? इसरो। ये 2025 में लॉन्च होना तय हुआ है। Who has become the first Indian to win a gold medal in World Athletics Championship? बहुत नाम, बहुत धूम हुई थी। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में पहले भारतीय जो कि गोल्ड लेकर के आए भाला फेंकने में, जैवलिन थ्रो में, नीरज चोपड़ा। और कहाँ हुई थी ये athletics, uh, world championship? Hungary, Budapest के अंदर हुई थी। Where is the George Everest Cartography Museum located? George Everest Cartography Museum हाल ही में इसको लॉन्च किया गया है। कहाँ लॉन्च किया गया है? मसूरी, उत्तराखंड के अंदर लॉन्च किया गया। कार्टोग्राफी क्या होती है? The science and techniques of creating maps, उसको कार्टोग्राफी कहते हैं। Which of the following railway station was renamed after Captain Tushar Mahajan? Captain Tushar Mahajan ji के नाम पे इनमें से कौन से रेलवे स्टेशन का नामकरण कर दिया गया? यानी अब वो कैप्टन तुषार महाजन रेलवे स्टेशन कहलाएगा। उधमपुर, उधमपुर।
Who has been appointed as the first woman chairman and CEO of Railway Board? Railway Board की पहली वुमन चेयरपर्सन एंड सीईओ कौन? Jaya Verma Sinha. Jaya Verma Sinha. How many scientists have been selected for the Shanti Swarup Bhatnagar Award for the year 2022? 2022 था जो कि अब दिया जाना है। सो, uh, 2023 के अंदर दिया गया। So how many scientists have been selected for this award? बताइए। बारह, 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 twelve, twelve, twelve scientist. Who won US Open 2023 women's singles title? Wimbledon वाला तो आप मुझे बताओगे, मैंने आपसे पूछ लिया है। यूएस ओपन मैं आपको बता देती हूँ। US Open women's single title किसने जीता? कोको गॉफ। किसने जीता? Coco Gauff. अब इसका मेल आप बताओगे। हाँ, कुछ ना कुछ तो पार्टिसिपेशन रखना पड़ेगा। मेंस सिंगल्स यूएस ओपन का किसने जीता है? Write down in the comment section. GST Sahay invoice financing loans platform will be launched by GST Sahay. GST Sahay एक इनवॉइस फाइनेंसिंग लोन प्लेटफॉर्म है और इसको किसने लॉन्च किया? जीएसटी सहाय। देखिए सिडबी ने, सिडबी ने जो स्मॉल uh, इंडस्ट्रीज वगैरह जो एमएसएमईज है ना, उनको सपोर्ट करने के लिए जीएसटी सहाय प्लेटफॉर्म लाया गया है। Who has been appointed by the Ministry of External Affairs as the next High Commissioner of India to Australia? Next High Commissioner of India to Australia किसको अपॉइंट किया गया है? अपॉइंट किया है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने, पर कौन अपॉइंट किया गया है? भागले ऑस्ट्रेलिया। याद है जब current affair, monthly current affair पढ़ा रही थी, याद करवाया था, तो गोपाल बागले, गोपाल भागले ऑस्ट्रेलिया भाई। <laughs> चलिए, Hoysala group of sacred temples has been included in UNESCO World Heritage Site list. In which state is it located? ठीक है, यहाँ फुल स्टॉप आएगा, यहाँ आई कैपिटल आएगा। होयसाल ग्रुप ऑफ सेक्रेड, जो sacred temple ensembles of Hoysala जो हैं, उनको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शुमार किया गया है। तो आपसे पूछा जा रहा है कौन से स्टेट के अंदर ये टेम्पल्स हैं। आंसर इज कर्नाटका, कर्नाटका। इसी के साथ साथ मैं बता दूं और कौन सा है जो हाल ही में यूनेस्को में शामिल हुआ है इंडिया से? शांति निकेतन, शांति निकेतन भी शामिल हुआ है। तो sacred ensemble of Hoysala twelve to thirteen century में बने थे। तीन कंपोनेंट्स हैं इस इन टेम्पल एंसेम्बल्स के, एक बेलूर में है, एक हालेबिड में और एक सोमनाथपुरा कर्नाटका के अंदर है। What name has Prime Minister Narendra Modi suggested for the old Parliament House? Old Parliament House का नया नाम क्या पड़ गया है? पहले तो पार्लियामेंट हाउस, अब क्या नाम दिया गया है उसको? क्या दिया गया है? वेरी गुड, संविधान सदन दिया गया है, संविधान सदन। अच्छा, ऑप्शंस देखो थोड़े कंफ्यूजिंग है। संविधान भवन भी है यहाँ पे, संविधान सदन भी है, तो संविधान सदन याद रखिएगा। Okay, according to India ageing report 2023, कौन सी रिपोर्ट है? India ageing report 2023, which of the following stages in India has the highest life expectancy, not stages sorry states for women. According to India ageing report 2023, कौन से राज्य है, कौन सा राज्य है जिसमें हाईएस्ट लाइफ एक्सपेक्टेंसी है विमेन की, यानी सबसे लंबे आयु तक वहां पे विमेन जीती हैं। बुड्ढी बुड्ढी बुजुर्ग बुजुर्ग आपको विमेन वहां बहुत देखने को मिलेंगी। केरला, करेला खाओ उम्र बढ़ाओ।
ओके जी, चलिए, तो मुझे जो आपको 100 क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवाने थे वो मैंने करवा दिए हैं। जाते जाते क्वेश्चन आपके लिए छोड़ के जा रही हूँ। एक स्टार्टिंग में पूछा था उसका जवाब दोगे, दो बीच में पूछे आएंगे और एक ये पूछा है। तो अब ये आपके लिए क्वेश्चन है, what is India's rank in Global Innovation Index 2023? Global Innovation Index 2023 में भारत का रैंक इन सब में से कौन सा है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिखिएगा जवाब। न सिर्फ जवाब बल्कि इस तरह से पढ़ना आपको कैसा लगा, ये सेशन कितना यूजफुल लगा। आ, और भी अगर आपको कुछ फीडबैक है, कोई टॉपिक रिक्वेस्ट है तो वी वेलकम यू. आपको अगर मुझसे कुछ शेयर करना है तो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अदरवाइज आप मुझसे इंस्टा पे भी कनेक्ट हो सकते हो, ऋचा शर्मा 2325 ये मेरा इंस्टा आईडी है, यहाँ पे भी आप मुझे मैसेज ड्रॉप कर सकते हो। और जाते जाते ऑफ कोर्स एक थॉट जो कि बहुत काम का है, बहुत बेसिक है पर बहुत काम का है आप सबके लिए। All students can learn and succeed, इसमें कोई डाउट ही नहीं है, राइट? स्टूडेंट्स बुरे नहीं होते, टीचर बुरे हो सकते हैं, राइट? टीचर अच्छे से नहीं पढ़ाएगा तो स्टूडेंट नहीं सीखेगा। All students can learn and succeed, कोई भी डफर नहीं होता, दैट इज रॉन्ग। बस बात कितनी सी है, but not all on the same day in the same way. दिन सबके अलग अलग हो सकते हैं, लाइफ के किस पड़ाव पे आप सक्सेसफुल जा हो, होगे, किस एज पे होगे, किस दिन होगे वो डिफरेंट हो सकता है, और किस तरीके से होगे वो डिफरेंट हो सकता है। किसके लिए, किसी के लिए सक्सेस हो सकती है कि उसने एक पीएचडी एग्जाम क्लियर कर लिया है या ट्वेल्थ पास कर लिया, टेंथ के अंदर मैथ क्लियर कर लिया है। किसी के लिए कुछ और तरीका हो सकता है सक्सेस का। Everybody can be successful because everybody has a capacity to learn. Autistic बच्चे भी लर्निंग कैपेसिटीज रखते हैं, तरीका डिफरेंट होता है, उनके सक्सेस के पैरामीटर्स डिफरेंट होते हैं, right? So never consider yourself a failure. हाँ, आप दूसरे से कंपेयर करो कि वो इस दिन इस समय, मैं जब 17 का हूँ तो मैं, या मैं 23 का हूँ तो मैं ये नहीं कर पाया, वो 17 या 23 के थे तो वहाँ पहुँच गए थे। If you will be falling into that race, definitely आप खुद के कैपेबिलिटीज़ पे क्वेश्चन करेंगे। लेकिन अगर आप अपनी जर्नी को इंडिविजुअलिस्टिक लेके दूसरों से इंस्पिरेशन लीजिए, पर अपनी इंडिविजुअल जर्नी को कंसिडर करेंगे तो आप सीख रहे हो, हर रोज सीख रहे हो, मेहनत कर रहे हो, सक्सेस आनी ही आनी है। Do not define yourself with the definition of others, right? On this note, I take your leave. See you very soon in other sessions of Current and Static. Until then, take good care of yourself. Bye-bye.